हेलो दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है क्यूकिंग मिधलवा में आज हम बनाने जा रहे हैं मार्केट वाली घर बैठाई लड़ू तो मार्केट में जो बेशन का लाते हैं बहुत बच्चा लोगों को अच्छा लगता है वह बहुत प्रेम जिला के खिलाते हैं तो बहुत मातरा में चीनी रहता है जो आगे चल के नुक्सान होता है तो आज हम घर बढ़े कम चीनी में बेशन का लड़ू बनाना शिखाएंगे आपको बहुत बैदरीन बहुत लाजवाब और इस लड़ू में सारे सिग्रेट और टिप के साथ हम बताएंगे किस तरह से कम चिनी और कम खर्च में यह बहुत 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 बनेगा तो चलिए इस रेस्पी को स्टाट करते हैं तो सबसे पहले एक मोटे तली के कढ़ाई लेंगे गैस कौन करेंगे हम अगर मात्रा में बनाना है तो कॉंट्रेटी डवल हो जाएगा कम में बनाना है तो हम कम कॉंट्रेटी में आपको बताएंगे तो यह हमारा 180 ग्राम बेशन है एक कफ का है तो इसमें 100 ग्राम अगर डवल बनाना है तो अधाई 100 ग्राम बेशन का बनाएंगे अधाई 100 ग्राम बेशन इसमें इसमें घीट डालेंगे आप कफ के नाप के डाल सकते हैं अंधास से डाल सकते हैं तो अधाई 100 ग्राम बेशन और 200 ग्राम यह याद रखिएगा और इसको भूझने में एक दम धीमाद अब मीठा तो हमें 20-25 में यह बेशन को भूझेंगे बेशन डाल चुके हैं कड़ाई को आउन कर चुके हैं य मोटे तली कड़ाई इसलिए पतले कड़ाई में आपका बेशन जल जाएगा भूझाई या नहीं होगा खराब हो जाएगा लड्डू कड़वा लगे खाने में इसलिए इस बात को ध्यान देना है कड़ाई जब भी बनाई यह सब समागरी तो आप मोटे तली कड़ाई दे है तो अगर कॉंटेटिम आते हैं तो देट सग्रम पुड़ा भड़ा हुआ नहीं है आधा से ज्यादा है तो इसको हम डाल देंगे और जो हमारा पजाई से मल जो घी बचा है उसको हम थोड़ा सा भूझने के बाद उपर से डालेंगे जो हमारा यह सिक्रेट है बेशन के स अधहता है तब देख सकते हैं कि यहाई साग्राम भिफिए में Venus बेशन में घी सब्हु झालें हैं तो अधाने हमारा यह पूरा सनागिया जैसे है कि यह मना शेकिया हो आप वैसे वैसे यह पथलेख कर आल यह पतला जागा तो हम घी इस्तेमाल करके 200 ग्राम बेशन को भुझ रहे हैं और कंटीनु इसको हम चलाते रहेंगे इसको चलाते रहेंगा जैसे हमारे बेशन हलका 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 होगा और कलर विचेंज होगा ताभी पूरा यलो दिख रहा है भुझाने कबाद एदम जब पूर बुझा जागा तो हमारा ब्रॉन दिखेगा सुनेरा तो इसलिए हम और बेशन को आपको कंटीनु चलाते रहना है छोड़ना नहीं है अगर छोड़ देंगे तो निशे का पॉर्शन में जो रहता है तो लाल हो जाता है इस बात को धियान देना है तो कंटीनु करते हैं इस तेश्ता में भूज़न भूंज करके लाल कर लेते हैं बिश्दन का कच्छा पन जाता नहीं तितको ठहना लगता है तो इस बात को धियान देना है गैस को एकदम सीम करके जैसे हम बता रहे हैं बस उसी परकार से आपको बनाना है आपको परफेक्ट लेड़ू और बजार स लाते हैं पैसा लग भी जाता है बहुत सारा तो आर भाइत नहीं तीस में बजार से कुछ हट के बनाएंगे इसमें थोड़ा सा ड्राइफूट भी हम इस्तवाल कर सकते हैं आप चाहे तो आप भी कर सकते हैं मैट से हमारा कुछ ज्यादा समय चुगा है तो हमारा बेशन थ को छोड़ देगा हम लड़ू बना देबाने चरह साथ चाय का विच उसकी ले लेते हैं मजा आएगा देख देखिए हमारा लगवाग तीन से चार मिट हो गया और गैस का फ्लेम देख सकते हैं अप एकदम लो जैसे घर का चुला घर में रोटी पकादे धीमाता में उसी प करना क्या है तो इसके नीचे रोटी पकाने अला उसके उपर कढ़ा ही रख करके आप अराम से इसको भून सकते हैं तो आप हमारा देख सकते हैं लगवाग ये चार ते पांच मेंट होने वाला है और हमारा बेशन का थोड़ा सा छोलनी से दूड़ी बन रहा है तो बेशन का दूड़ी बढ़ते है तो पहले जिससे में डाले तो इससमें बहुत था थोड़ा हलका धिला हुआ तो और जैसे घी के साथ साना हुआ था अब घी भी हमारा अच्छी देख से गरम हो चुका पिखल रहा था पहले जमावा घी था भी घी पिखल भी गया है तो इ यह लूज होता है तो थोड़ा सा हाथ कभी इसमें एक्सरसाइज हो जाता है अगर एक हांस्ते चला रहे हैं दिक्कत होता है बदूस्रे हां से भी इस्तमाल कर सकते कोई जरूरी नहीं है जी हम बना रेकिसी हां से हम continue करते रहेंगे तो इस बात को भी धियान देना है और हम तो लो हमारे यह नहीं हुआ यह उसको इस तरफ देखना है और सब्समारा आप और हमको चोली कुंझीन ना बहुत आसान हो रहा है तो आभी भी चोली से नहीं गिर रहा है और और कुछ आप थोड़ा तर के लिए इसका गैस और सिम करेंगे हम गैस इसलिए सिम करेंगे गितना धीमाता में भुझेगा उतना बैतरीन लड़ू बनेगा और फैन होने बाद थोड़ा सा हलका हो जाता है तो थोड़ा सा इसका पानी का जो कच्छा पन है आप देख सकते हैं कि बेशन का हमारा कलर भी चेंज हो चुका है पीला से कुछ लाल पंट्र आ गिया है सुने रहे कलर पे तो यह हम लगवाक दो से तीन मेट हमको कंटीनू बताए दें यह लड़ू बना में 20 से पजिस्मेट लगेगा हमारा कोई दिक्कत नहीं है इसमें तो इसको हम तो इस सब्सद्राइब देख से जैसे जाते हैं चोलनी पर इस दरारा हमारा गिराता है । यह अराम कंप्लिट बहुझा जाए गा तो यह राम चेन आपको बहु पता चल जाएका पहता है कच्छापन बेशन का प्वाणी जो होता है और आपको व्यूंता हौन बेशन बेशन कर बेसन नहीं है आप चना का बेसन सही बना सकते हैं और आगे बना सकते हैं एक मुंंग डाल बेसन नहीं आता है तो हम आइसे ही पहले वीडियो बना के दुखा चुके है उसमें यह twee आप बीच súper का है तो लगवग यह हमारा बेसन तो गी अश्टरा डलना है जैसे हम dough How अब जो हम एश्ट्रा बता हैं तो इसमें खाने वाला चमच से हम दो चमच पजास गिरम नहीं डालने के अलावा उसका आधा भी डाल सकते हैं जैसे अभी हम घी अबेशन को साथ भूजे तो इसका घी कमेट मेहक खतम होता है तो बरकरा रोने के लिए कच्चा घी थोड़ा इसमें डालेंगे हैं हम बता देंगे आव अँध्या कोशit चली हमारा बेशन हव चुका है बेशन राब चलाने में बहुत आसान लब लिए यह तो यह निकाल लेंगे इसमें तो इस तरह से निकालेंगे यह फैन के नीशे चला करके इस ते उतार लिए एक पर राकर करके इसका गर्मी निकालेंगा अगर इसको इसी तरह से छोड़ देंगे हम थमारा बेसन जल जाएगा निकाल सकते हैं कर बेशन उतारने के बाद एक मिनट के बाद इसमें थोड़ा सा इलेशी पॉड़र डाल देंगे स्वाथ के लिए हैं और आप बेशन का कलर देख सकते हैं बहुत लाल सुनहरा हो चुका है इसको कंटी जब तरक नॉर्मल ठंडा नहीं इसको चलाते रहेंगे और जब हमारा बेशन चुलापर से उतार के एक मिनट हो चुका है तिसमें हम थोड़ा सा स्वाथ के लिए इलेशी पॉड़र इसमाल करते हैं अगर सुधी कलर डू बनाते हैं तो आपको इच्छा नहीं ड जाल देने के बाद थोड़ा सा टेस्ट और बहर जाता है तो इसलिए हम एक चुटकी तो दो से तीन हड़ा इलेशी का पॉड़र डाले हैं अब इसको कंटीनू करेंगे हैं अब बजार से हट के बनाना है तो बजार में बेसन और चीनी रहता है तो हट की किस परकार से बना बनाने के बनाने के बाद आदा समय देंगे 50 ग्रम नहीं डालेंगे और लट्डू का गम घी का एक दम यहां तक आ रहा है आप साथ हो सकता आप लोग को भी पास जाता होगा इससे फाइदा हुआ कि जो जी जला हुआ है उसका टेस्ट और इसका टेस्ट दोनों मिल करके ब अगर किसी परकार से आप लट्डू घर में बनाते हैं किसी जिसका भी बनाते हैं आप बनाने के बाद आदा समान बनाने वाद ऊपर घी का थोड़ा चिटा मार देंगे तो यह देखिए यह मार थोड़ा सा कांजू और बदाम है इसको हम चाकू से ही बारिक करेंगे आप चाहें तो मिक्सी में भी आप लेके इसको थोड़ा सा दरदरा पीस सकते हैं इतना मोटा नहीं डालेंगे तो चाकू में किस तरह से करेंगे में इस तरह से हम कटावा भी है मार्केट तो इस तरह से हम दाना बना लेंगे औ कर लेंगें कि अब इसको थोड़ा सा नहीं कर लेंगे अपयासा थोड़ा सा कच्चाओ नट पॉडर या आरink मार्केट में जो आता है को कॉड़न पॉडर वह भी इसते लेकिन बेसन का लड़ इसलिक पोडर हम नहीं आइड करेंगे आप अपने उनसे अगर ड्राइफुट नहीं यूट करना चाहते हैं तो आप कोकोनट पॉडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं बड़सते कि आप बेसन भूझने के कुछ समय बात देना कि बेसन भूंज रहे हैं तो उ और भी मिलाने के वाद 20 प्रेंट हमाल हो चुका जब गरम में डालेंगे तो नीन फिर्ण गरम रहना चीज़ए लेकिन आफी बहूत ज्यादा करेंगे किसी बरकार से चलाके हम इसको ठंडा करेंगे पिसाव चीनी ढलींगे तो पिखलने का फोड़ा सा एकदम ठंडा हो जाता हलकशंख गरम करें भर का डालेंगे इसको चलाते रहा है कि हमारा है ठंडा चुका है di dehras बार इने डालेंगे इसको एड़ करेंगे और इसको मिलाएंगे डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे हम लग्राइब के अंदाज क्वंट्रेटी में डाल चुके हैं अब इसको तरी के मिला लेंगे और इस तरह से आप देखते हैं जब डालें तो हमारा सुखा हो गया तो इसमें थोड़ा सम तो हमारा जितना इसे मार्केट में है जितना बेशन नहीं डालें तो हम इसको बाहन सकते है इसमें चीनी का मातरा वही लागेगा तो को डो सोग्राम विशन इस्तेमाल कि थो नहीं को ब्राबर चीमिक्वट वक्राइब मार्केट से अगर हम खरीद की लाते हैं बेशन का लड़ूते एक केजी बेशन में कम से कम अधाय केजी चीनी डालता है तो हम बराबर डाले हैं अब इसको पजास क्राम चलाएंगे अब देख सकते हैं कोई भंजट नहीं कि चासनी बना के देना है यह करना वह वह करना वाइस आपको लगता है चीनी के डाला रहता चीनी नहीं चासनी का भूरा बनाकर ढलता है कुछ कुछ दुकान में चिनी पोडर लाता है तो चिनी का भूरा बनाता हुद चासनी की इसको फिर से चीनी बना कर इस्तेमाल करता हुआ तो यह हमारा या लाश्ट वाला पर्षन पूरा डाल दिए है लगवाम यह 800 चीनी पॉडर इसमें इस्तेमाल कर चुके हैं बेशन भी हमारा अधाई सोग्राम था कि इस तरफ से अब छोनी घसका करके आहां से मिला लिए हैं अब इसको हम बहांद लेंगे हमारा लड़ू बहांने लाइक हो चुका है तो लड़ू बहांना आपको लगता हो कि पहले गिला था अब ऐसे भड़वरा कैसे हो गया तो जै टनी पॉडर डाले हैं यह को मैनेज के लिए इसमें बुकंदार लोग के लिए आय। तया हम сиг दालता है तो आटक स्वोक्तर हां तो ना बड़ने में फ्रिका रेषान होता है कि बना और यह परफ्रक्ट लड्व तैयार हो गया है तो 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 चार्व ग्राम चीनी पॉड़र इसे इस्तेमाल करके हैं बैतरी लड्व आपके बीच नाके रख रहे हैं जो टैसर यो भूईने के बाद जो होता है तो पूरा ठंडा करना है गरम में ड़लेंगे तो चीनी पीघल ज जाएगा एक बार इस लड्व को जरूर ट्राइक करें आप ट्राइक करने के बाद वार्टसर ग्रूप पर फूटो अपना बेश सकते हैं रूप का लिंक नीचे दिया हुआ है निलते है नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए बाए झाल